नमस्कार दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंकनिफ्टी कल 30 जुलाई यानी कि मंगलवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे अपॉर्चुनिटी बन सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। आज दोस्तों बिल्कुल ऐसे ही मार्केट ने मोमेंटम दिया जैसे हमने कल की वीडियो में डिस्कस किया था। हमने दोस्तों कल की वीडियो में क्या डिस्कस किया था, अगर बैंक निफ्टी बड़ा गैप अप, देखिए बड़े गैप अप और बड़े गैप डाउन में मैं हमेशा बोलता हूं कि थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि बड़ा गैप अप बड़ा गैप डाउन अक्सर लोगों को ट्रैप कर देता है। और मैं तो आप पिछले 3-4 महीने से अगर आप मुझे देख रहे हो तो मैं पहले मार्केट को सेटल होने देना होने देता हूं, उसके बाद काम करने की सोचता हूं, क्योंकि शुरुआत की 3-4 कैंडल लोगों को ट्रैप ज़्यादा करती है। हमने रेजिस्टेंस दोस्तों कल मार्क किया था इक्यावन हज़ार नौ सौ तीस के आसपास, ये हमारा रेजिस्टेंस था। और हमने डिस्कस किया था अगर गैप अप खुल के रेजिस्टेंस को टच करके इस तरीके का कोई पहला स्विंग बनता। आप देखिए कितना गजब का स्विंग बना है। बहुत सारे लोग ना आज की स्टडी का लॉजिक पूछ रहे थे कि सर आ, आप इतने तेजी वाले मार्केट में भी और भी ज़्यादा बुलिश कैसे बने। भाई देखिए आप अगर चार्ट को पढ़ोगे आपको समझ में आएगा। मार्केट गैप अप खुली, थोड़ा सा नीचे आई पहली ही कैंडल, लेकिन मार्केट के अंदर स्ट्रेंथ थी। मैंने रेजिस्टेंस को टच करने का इंतजार किया, फिर नीचे आई, फिर से जब इसने स्विंग ब्रेकआउट, कितना अच्छा स्विंग बनाई, इसी के बारे में हम डिस्कस करते थे। और इसके ऊपर निकलते ही बहुत अच्छा कम से कम 300 350 पॉइंट का मूव दिया, बड़ा स्पीड से मोमेंटम दिया। उसके बाद लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग आ गई जो कि नॉर्मल है, क्योंकि जहां से मार्केट गिरी है ना भाई, जब मार्केट गिरती है तो बहुत सारे सेलिंग एरिया बना देती है, उनको टेस्ट कर करके मार्केट ऊपर जाती है, उन्हीं को हम प्राइस एक्शन बोलते हैं, स्विंग बनना उन्हीं को बोलते हैं। इस वजह से मार्केट गिर गई, नॉर्मल सी बात थी, हो सकता है थोड़ा बहुत ट्रैप हो, लेकिन हमको पॉइंट्स मिल चुके थे। मैंने सुबह सुबह आपको डेटा अपडेट किया था, डेटा बैंक निफ्टी का पॉजिटिव है, निफ्टी का फ्लैट है, और उसके बाद ही मैं कॉल साइड प्लान किया था, जिसमें मुझे जो मैंने पेपर ट्रेड की थी उसमें उसमें मुझे मेरे ख्याल से 300 350 कितने कुछ पॉइंट मिले कल की तरह, और अच्छा मोमेंटम था। हालांकि वो कोई रियल का प्रॉफिट लॉस नहीं होता है, ना ही वो रियल के पॉइंट्स होते हैं। क्या क्या हमने डिस्कस किया था वो भी देखेंगे, पहले ये देख लेते कल कहाँ पे मोमेंटम हो सकता है। आज बैंक निफ्टी ने दोनों साइड मोमेंटम किया है। तो एक चीज़ दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, क्लोजिंग आई है बैंक निफ्टी की इक्यावन हज़ार चार सौ बारह, यहाँ इसके आसपास क्लोजिंग आई। अब ना बैंक निफ्टी का चार्ट थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है, तो हमको एक या दो दिन तक हो सकता है बैंक निफ्टी को इग्नोर करना पड़े। फिलहाल के लिए जो नया सेलिंग एरिया बैंक निफ्टी में दोस्तों बना है वो बना है बावन हज़ार दो सौ पचास के आसपास। ये फ्रेश सेलिंग एरिया बना है बैंक निफ्टी के अंदर, ठीक है, बावन हज़ार दो सौ पचास के आसपास। और जो सपोर्ट एरिया है बैंक निफ्टी में, चलिए वो भी मार्क कर देते हैं, वो राउंड लेवल के आसपास है। यहाँ पे पहला सपोर्ट यानी कि पहला बाउंस बैक एरिया है, इक्यावन हज़ार ही मान के चलो, क्योंकि राउंड लेवल है, बीस तीस पचास पॉइंट तो ऊपर नीचे चलता ही रहता है। तो जो मेजर लेवल है दोस्तों ये है बैंक निफ्टी के। अब ना मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि इग्नोर करना पड़ सकता है एक दो दिन बैंक निफ्टी को, क्योंकि ये बीच में क्लोजिंग आई है बैंक निफ्टी की और चार्ट थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है। दोनों साइड अगर निकलती है तो पहले एक बार ऊपर वालों को कंफ्यूज कर सकते हैं, कम पॉइंट मिलेंगे, नीचे आती है तो भी कम मिलेंगे। अगर एक बार क्लोजिंग यहाँ पे आ जाए या फिर क्लोजिंग यहाँ पे आ जाए तो थोड़ा सा पिक्चर क्लियर हो जाएगा, फिर हम उसी रेंज में यानी कि उसी डायरेक्शन में काम करने की कोशिश करेंगे। निफ्टी का चार्ट अच्छा, वो भी हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए हमारे पास दूर की जो रेंज निकल के आई है बावन हज़ार दो सौ पचास से लेके इक्यावन हज़ार का लेवल, ठीक है। अब अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद दोस्तों अगर ये आज का जो ये लो है यानी कि इक्यावन हज़ार तीन सौ पचास का ये वाला जो रेंज है, ये अगर ब्रेक करती है तो 200-300 पॉइंट हमको डायरेक्शनल मिल सकते हैं, यानी कि इक्यावन हज़ार पचास हज़ार नौ सौ ये लेवल बैंक निफ्टी रिटेस्ट कर सकती है। बीस सत्तर अस्सी पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। और पहली और पसंद की ट्रेड तो मेरे ख्याल से मुझे यही स्पेस लग रहा है, यही होगी बैंक निफ्टी में, क्योंकि ऊपर का अगर आप रेंज देखोगे तो बैंक निफ्टी को कम से कम इक्यावन हज़ार छः सौ पचास यानी कि जो 200 दिन का मूविंग एवरेज है इसके ऊपर निकलना पड़ेगा, सस्टेन करना पड़ेगा। अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुले, गैप अप खुले, इक्यावन हज़ार छः सौ पचास के ऊपर निकल के हल्का सा स्विंग बना दे, जिस तरीके से मैंने मार्क किया है, अगर ऐसा स्विंग बनाती है या फिर फ्लैट खुले, गैप अप खुले, इक्यावन हज़ार पाँच सौ छः सौ के बीच में थोड़ा सा समय बिताए, फिर अगर ब्रेकआउट देती है, जैसे कि देखिए यहाँ पे समय बिताया था, जैसे यहाँ पे समय बिताया था, जब समय बिता के दोस्तों ब्रेकआउट देती है मार्केट तो रीटेस्ट करने की जरूरत नहीं होती, थोड़ा सा फास्ट मूव आता है, बात को समझ रहे हो। तो अगर दोनों सिचुएशन सिनेरियो यहाँ पे बनते हैं, या तो स्विंग बना दे या समय बिता के अगर ब्रेकआउट देती है इक्यावन हज़ार छः सौ का, छः सौ पचास का, तो भी मैं बावन हज़ार, बावन हज़ार दो सौ इस टारगेट के लिए मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा, अस्सी नब्बे पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के। अगर दोस्तों बड़ा गैप अप खुल जाती है, मान लीजिए सीधा इक्यावन हज़ार आठ सौ के आसपास गैप अप खुल गई या फिर बावन हज़ार के आसपास गैप अप खुल गई, थोड़ा सा इंतजार कीजिएगा, फिर ये सेलिंग एरिया काम कर सकता है। इंतजार करेंगे, या तो सेलिंग एरिया के पास जाके कोई एम पैटर्न बना दे, अगर डाउन साइड आना होगा तो यहाँ पे एम पैटर्न बनेगा, तब हम पुट साइड प्लान कर सकते हैं जब एम पैटर्न ब्रेक होगा। अगर दोस्तों ये लेवल में दम नहीं होगा और ब्रेकआउट देना होगा इस लेवल का, तो यहाँ पे जाके बैंक निफ्टी क्या करेगा, समय बिताएगा, समय बिता के फिर ब्रेकआउट दे सकता है, एक घंटा दो घंटा समय बिता के, तो एक अच्छा मोमेंटम फिर अपर साइड हमको देखने को मिल सकता है तिरपन हज़ार के टारगेट के लिए। लेकिन ये काफ़ी बड़ा मोमेंटम हो जाएगा, पहले बैंक निफ्टी को चार सौ पाँच सौ पॉइंट ऊपर जाना पड़ेगा, स्विंग कर समय बिताना पड़ेगा, फिर चार सौ पाँच सौ पॉइंट, तो थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। हाँ, अगर क्लोजिंग यहाँ पे आ जाती है एक दिन, उसके बाद हम डायरेक्शनली प्लान कर सकते हैं, ठीक है।
अब अगर दोस्तों गैप डाउन खुल गई बैंक निफ्टी सीधा, मान लीजिए इक्यावन हज़ार के आसपास गैप डाउन खुल गई, तो भी दोस्तों इंतजार जरूर कीजिएगा। इक्यावन हज़ार के नीचे टिके, इक्यावन हज़ार के नीचे अगर आधा एक घंटा बिता देती है, फिर इक्यावन हज़ार के नीचे कोई ऐसा स्विंग बन जाता है, फिर जो अगला लेवल काम कर सकता है वो है भाई पचास हज़ार आठ सौ का। बात को समझ रहे हो, पचास हज़ार आठ सौ के आसपास स्विंग बन सकता है अगर गैप डाउन खुली तो। मान लीजिए गैप डाउन खुली, ब्रेक डाउन आया इक्यावन हज़ार का, इक्यावन हज़ार का ब्रेकडाउन आने के बाद पचास हज़ार नौ सौ, पचास हज़ार आठ सौ के आसपास से वापस घूमी, अगर फिर से कंटिन्यू करती है तो फिर नीचे टारगेट थोड़ा सा बड़ा भी दिख सकता है। दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के मैं कम से कम चार सौ पाँच सौ पॉइंट के टारगेट के लिए बैंक निफ्टी के पुट साइड जाना पसंद करूंगा, क्योंकि नीचे फिर इतना कुछ खास सपोर्ट नहीं है। ये टेस्ट हो गया है पचास हज़ार चार सौ वाला, पाँच सौ वाला, फिर तो सीधा पचास हज़ार दो सौ, पचास हज़ार के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं। ये बैंक निफ्टी के लेवल थे। अब मैं निफ्टी के देखते हैं, निफ्टी में थोड़ा सा अच्छा चार्ट है बैंक निफ्टी के मुकाबले। जो फ्रेश निफ्टी के अंदर सेलिंग एरिया बना है वो है पच्चीस हज़ार का लेवल ही आप मान के चलिए, जहां से आज नया हाई लगा के गिरावट आई है पच्चीस हज़ार नौ, चौबीस हज़ार नौ सौ अस्सी का मान के चलिए। अब निफ्टी को मैं इंटरेस्टिंग इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि निफ्टी के पास थोड़ा सा स्पेस है, सौ पॉइंट का स्पेस है निफ्टी के पास दोनों साइड। आज निफ्टी ने अगर देखोगे तो बिल्कुल फ्लैट क्लोजिंग दी है, बैंक निफ्टी पॉजिटिव क्लोज फिर भी प्लस में बंद हुई है। और देखिए मैं आपको डेटा दिखाता हूँ, दस साढ़े दस बजे पूरे मैंने डेटा अपडेट किया था, बैंक निफ्टी का डेटा पॉजिटिव, निफ्टी का डेटा फ्लैट प्लस पॉजिटिव, और बिल्कुल फ्लैट ही बंद हुई है, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पे प्लानिंग किया था और बहुत अच्छा दोस्तों इसमें मोमेंटम देखने को मिला। मैंने सात सौ सत्तर तक देखा था, मेरे ख्याल से ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन दिक्कत ये है कि कोई रियल के पॉइंट्स नहीं है। फिर मैंने ये भी बोला था कि भाई डेटा तो पॉजिटिव है लेकिन वो थोड़ा सा बैक का शो हो रहा है, कैलकुलेशन थोड़ी सी बैक की है और मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, तो ट्रैप कर सकते हैं लोगों को, तो बच के रहिएगा। ट्रेड करने का कोई फ़ायदा नहीं, बारह बजे के बाद तो कोई फ़ायदा था भी नहीं, क्योंकि जो ये गिरावट हुई है ये कोई सोच नहीं पाता इस गिरावट को, ना ही कोई इसको कैच कर पाता, ये खाली ट्रैप करने के लिए होती है। एफ आईज ने आज भी बिकवाली की है भाई चौबीस सौ चौहत्तर करोड़ की, डी आईज ने बहुत अच्छी खरीदारी की है छप्पन सौ पैंसठ, और नेट जो बाइंग निकल के आई है इकतीस सौ इक्यानवे करोड़ की, यानी कि मंदी तो अभी भी नहीं है भाई मार्केट में। एफ आईज तो लगातार सेल करते जा रहे हैं पिछले तीन चार दिन से, लेकिन डी आईज संभाले हुए हैं मार्केट को, क्योंकि कैश पड़ा है भाई इन लोगों के पास। अब प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, हो सकता है एक दो दिन थोड़ा सा साइडवेज रह के फिर से नया दौर चालू हो जाए अपर साइड का, तो वो हम आगे आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो दोस्तों डेटा वगैरह यहाँ पे पॉजिटिव करता डेटा वगैरह यहाँ पे अपडेट करता रहता हूँ मैं। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो कमेंट में पिन कर दूंगा ओरिजिनल चैनल का लिंक, क्योंकि अगर आप सर्च करोगे इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिल सकते हैं, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे तीन चार गुना ज़्यादा दिख सकते हैं, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर है, उनकी पोस्ट पर आपको ऐसे व्यूज़ नहीं मिलेंगे छत्तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चौंतीस हज़ार, क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर हैं, ठीक है ना भाई। मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। प्लीज़ मेरे नाम से भाई किसी को एक पैसा कॉल टिप्स के लिए ना दे, हाथ जोड़कर आपसे रिक्वेस्ट है। अब देखिए निफ्टी की जो क्लोजिंग आई है चौबीस हज़ार आठ सौ छत्तीस के आसपास निफ्टी की क्लोजिंग आई है। अब सिंपल सा एनालिसिस है निफ्टी का, अगर आप देखोगे ना निफ्टी अगर इस रेंज के बाहर निकलते हैं, यानी कि 24,900 के ऊपर निफ्टी अगर निकलती है कोई अच्छा सा स्विंग बना के, तो 25,000 का टारगेट, 24,980 का टारगेट है। 20-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। अगर ये 800 के नीचे निकल के स्विंग बनाती है, प्लस 50 दिन का मूविंग एवरेज ब्रेक करती है, फिर हमको 24,700 का टारगेट है। यानी आप देख रहे हो दोनों साइड 100-100 पॉइंट का स्पेस है निफ्टी के अंदर। हो सकता है थोड़ा सा फास्ट मूव आ जाए, लेकिन अगर स्विंग बन गया तो फिर अच्छा ए, काम करने का दिन हो सकता है। दोनों ही सिचुएशन में मैं 20-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस डालूंगा और पुट साइड में प्लान करूंगा तब जब ये 24,800 के नीचे टिक जाएगी। कॉल साइड में तब प्लान करूंगा जब ये 24,900 के ऊपर टिक जाएगी। 24,900 से लेकर 800 के बीच में निफ्टी को छेड़ने का कोई फायदा नहीं है। निफ्टी में कब दिक्कत हो सकती है? बड़ा गैप अप खुल जाए, बड़ा गैप डाउन खुल जाए। दिक्कत तो मुझे तब भी नहीं लग रही है। गैप डाउन अगर खुल गई तो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि बीच में 200 दिन का मूविंग एवरेज आ रहा है। अगर बड़ा गैप अप खुल जाती है, मान लीजिए सीधा 24,950, 900 के ऊपर कहीं गैप अप खुली है, इंतजार जरूर करना है। हो सकता है शुरुआत में प्रॉफिट बुकिंग आ जाए। आज देखिए मैं इसी बात का इंतजार, कल हमने क्या डिस्कस किया था बैंक निफ्टी के अंदर, गैप अप खुलती है, थोड़ा सा इंतजार करेंगे, गैप को फिल करके वापस मूव कर सकती है। आप अगर देखोगे कि इसने जैसे ही गैप फिल किया वापस मूव किया, ऐसे ही अगर कल भी गैप अप खुली, गैप को फिल करके ये वापस मूव कर सकती है, और अगर वापस मूव करती है तो मैं प्लान करूंगा दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के और वहीं 24,950, 25,000 के टारगेट के लिए। और 25,000 लेवल ब्रेक हो गया ना भाई, फिर तो 200-250 पॉइंट और आगे तक निफ्टी जा सकती है आने वाले दिनों में। ऐसे ही दोस्तों अगर गैप डाउन खुलती है 24,750 के आसपास तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, क्योंकि 700 के नीचे निकलेगी तो 24,650 पे फिर सपोर्ट है, 650 के नीचे निकलेगी 600 पर 200 दिन का मूविंग एवरेज है। तो गैप डाउन अगर निफ्टी खुलती है तो मैं थोड़ा सा इग्नोर करना पसंद करूंगा, बैंक निफ्टी पे फोकस करूंगा, क्योंकि स्पेस थोड़ा सा इतना अच्छा दिख नहीं रहा है। बड़े बड़े मूव निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों ने दे दिए हैं। हो सकता है एक दो दिन दोस्तों रेस्ट करना पड़ जाए तो उसमें कोई बुराई नहीं। ऑप्शन चेन देखिएगा निफ्टी का, हाँ 1 अगस्त का एक्सपायरी का ऑप्शन चेन है निफ्टी में। अगर आप देखोगे 24,900 का देखते हैं, 24,900 पे 1,28,000 कौन बैठे हैं? मंदी वाले, 71,000 तेजी वाले बैठे हैं। आप देख रहे हो पुट राइटर थोड़ा सा कम इंटरेस्ट ले रहे हैं अब, क्योंकि थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ गई ना ऊपर से। मेन जो रेजिस्टेंस है भाई 3,13,000 की फौज बैठी है मंदी वालों की 25,000 के लेवल पे, यानी कि अगर ये लेवल ब्रेक हुआ, इसके ऊपर एक दो कैंडल क्लोज हो गई, तो ये सभी लोग जैसे ही पोजीशन काटेंगे मार्केट में एक ब्लास्ट मूव आ सकता है, वरना ये फिर 25,000 के ऊपर जाने ही नहीं देंगे। 24,900 के नीचे सपोर्ट अगर आप देखोगे तो 24,800 पे दिखेगा आपको 1,30,000, और इतना ही ओपन इंटरेस्ट मंदी वालों का है इन the money. तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कॉन्फिडेंस है भाई मंदी वालों को। तो अगर मार्केट कल फिर से खींची ना, अपर साइड स्विंग बना, तो फिर ये सारे लोग भागना शुरू कर देंगे और मार्केट में एक और मूव आ सकता है।
आप देखिए चौबीस हज़ार आठ सौ आउट द मनी है पुट राइटर के लिए, इन द मनी है कॉल राइटर के लिए। भाई साहब कॉल राइट करके गए पुट राइटर से ज़्यादा। <laughs> देखिए एक तीस में से ग्यारह हज़ार तो पोजीशन काट दीजिए तो वहीं बच गई एक लाख उन्नीस हज़ार। यहाँ पे देखिए एक लाख अट्ठाईस हज़ार है, तो ज़्यादा ही हुई ना, तो समझ रहे तो यही काम है भाई। आठ सौ के नीचे आपको सपोर्ट दिखेगा चौबीस हज़ार सात सौ पे। दस बजे के बाद देखेंगे ऑप्शन चैन को भाई किस साइड मोमेंटम रहा है, डेटा पॉजिटिव नेगेटिव होगा मैं आपको अपडेट करने की कोशिश करूंगा। मार्केट काम करने लायक होगी तो भी आपको बताने की कोशिश करूंगा, अगर नहीं होगी तो भी बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। बैंक निफ्टी में अगर आप देखोगे वहीं इक्यावन हज़ार पाँच सौ पे एक लाख बावन हज़ार मंदी वाले बैठे हैं, एक लाख ग्यारह हज़ार तेजी वाले बैठे हैं। पाँच सौ के ऊपर निकल के स्विंग बनता है तो ऊपर सीधा बावन हज़ार का टारगेट, और चार सौ के नीचे निकलते तो सीधा इक्यावन हज़ार का पहला टारगेट, पहला सपोर्ट है बैंक निफ्टी के लिए। जो भी होगा दस बजे के बाद देखेंगे। ऑप्शन चैनल में इतना कुछ आज मुझे खास लगा नहीं, निफ्टी का लगा है थोड़ा, बैंक निफ्टी में तो नहीं लगा, वहीं हज़ार पॉइंट की रेंज है जैसे चार्ट में। जो भी डेटा होगा अपडेट करने की मैं कोशिश करूंगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था, आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि जरूरतमंद लोगों तक आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।